स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel Gyan Shyan में। आप देख रहे हैं कितना रंगीन ये अचार है और कितना टेस्टी ये अचार होता है। आइए जानते हैं इसके बारे में, कैसे डाला जाता है, किस चीज़ का अचार है। चलिए करते हैं इसके बारे में बात। दोस्तों हमने इससे पहले भी वीडियो बनाया था, इस चीज़ की हमने सब्जी बनाई थी कि इसकी सब्जी कैसे बनाई जाती है। आज हम बात कर रहे हैं कि इस चीज़ का अचार कैसे डालें। जी हाँ दोस्तों, यह वह चीज़ है जिसे हम हिमाचल प्रदेश में लसहड़े कहते हैं। कई जगहों पे इसे गोंदा कहा जाता है, लेकिन हमारे हिमाचल में इसे लसहड़े से जाना जाता है। बहुत बड़े वृक्ष होते हैं, ये नेचुरल फ्रूट है, इसे आप फ्रूट की श्रेणी में रख सकते हैं। जब ये पक जाता है तब भी इसे खाया जाता है और इसकी सब्जी इसके कच्चे होने पे बनाई जाती है और इसका अचार भी डाला जाता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, ये देखिए हमने दो फाड़ किया है इन्हें पत्थर से और बीच में जो बीज होता है उसे निकाल दिया गया है। फिर दो से तीन घंटे के लिए इसे धूप में सूखने के लिए रखा हुआ है। इसे अच्छे से धूप में सुखा लेना है। इसके बाद आप छः से सात आम काट के रखिए, क्योंकि ये इस अचार में, इस लसहड़े में ऐड किए जाएंगे ताकि अच्छा और बढ़िया फ्लेवर अचार को मिल सके। इसके साथ ही आप सरसों का तेल इसमें डालेंगे। जो भी नॉर्मल मसाले, नमक, मिर्ची जो भी बाकी अचार में डाला जाता है, जैसे आम के अचार में किया जाता है, सेम प्रोसेस इसका वही है। वैसे ही आपको सब कुछ मसाले डालने हैं, तेल डालना है सरसों का, और ये देखिए अच्छे से दोनों हाथों से मिक्स कर लेना है। आप देगी मिर्च का रंग देख रहे हैं, ये देखिए, ये देखिए, ये है लसहड़े। बहुत बड़ा पेड़ होता है, बहुत बड़ा वृक्ष होता है। गर्मियों के सीजन में इन्हें खूब सब्जी के रूप में खाया जाता है और पकने के बाद लोग फल के रूप में भी खाते हैं। आप देख सकते हैं, ये देखिए हरे भरे और कितना बड़ा साइज है इस चीज का। पत्थर से ये देखिए हमने दबाया है, तोड़ा है और ये तैयार हमारा छः से सात दिन में हो जाता है, अच्छे से गल जाता है। अचार डालने के बाद छः से सात दिन में खाने के लिए रेडी होता है।